दोस्तों, भारत सरकार की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट आ गया है, यानी कि बोल सकते हो एक नई सर्विस शुरू कर दी गई है, जिससे दोस्तों अब आप ये देख सकते हैं कि आपके Aadhar Card se kitne sim card चल रहे हैं, यानी कि जो भी आपका Aadhar Card है उससे कितने सिम कार्ड लिंक है वो दोस्तों अब आप एक नई सर्विस से देख सकते हैं, क्योंकि आजकल ना बहुत ज़्यादा फ्रॉड बढ़ गए हैं। ऐसे में गवर्नमेंट ने ये चीज़ लाइव कर दिया है कि आप खुद ही चेक कर सकते हैं कि आपके Aadhar Card se kitne sim card चल रहे हैं, क्योंकि आपके Aadhar Card से कहीं कोई और सिम कार्ड तो नहीं निकाल रखा है, है ना। तो पूरा आप चेक कर सकते हैं कितने नंबर आपके Aadhar Card से चल रहे हैं, कौन कौन से नंबर हैं, और अगर आपको लगता है कि ये नंबर आपने नहीं लिया है, आपके फैमिली में कोई नहीं लिया है, तो आप उसे बंद भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो कैसे चेक करेंगे पूरा प्रोसेस जानना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप कर लेना है संचार साथी और सर्च कर देना है। आपके सामने पहला लिंक आएगा संचार साथी का, इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर लेना है। जिसके बाद इस प्रकार से आपके सामने जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टल है ये ओपन होकर आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस पोर्टल पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर दिया है नो योर मोबाइल कनेक्शन, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। आप दोस्तों नए पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों यही सर्विस है जहाँ से आपको चेक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे कितने जो रिक्वेस्ट है वो रिसीव हुए हैं और कितने जो रिक्वेस्ट हैं वो रिजॉल्व हो चुके हैं, यानी कि जिनका नंबर मान लीजिए नहीं है फिर भी वहाँ पर शो हो रहा है तो उन लोग जो है रिक्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद गवर्नमेंट की तरफ से उसे दोस्तों रिजॉल्व कर दिया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके लिए आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है। वही मोबाइल नंबर आपको देना है जो आपके Aadhar Card से जो है लिंक है, यानी कि जो आपने अपने Aadhar Card से लिया है। उसके बाद कैप्चा कोड को यहाँ पर टाइप करना है, वैलिडेट कैप्चा के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर टाइप कर देना है इस प्रकार से। उसके बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन कर लेंगे इस प्रकार से आपके सामने जो है इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। पूरा डैशबोर्ड आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमारे Aadhar Card से दोस्तों दो नंबर चल रहे हैं, वो यहाँ पर शो हो रहा है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी प्रकार से आपके Aadhar Card से जितने भी नंबर लिंक होंगे, जितने भी निकले होंगे, वो सभी नंबर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब सभी नंबर के आगे आप देखेंगे तो तीन ऑप्शन दिया हुआ है। पहला है नॉट माई नंबर, अगर आपका नंबर ये नहीं है तो आप यहाँ से नॉट माई नंबर पर क्लिक करके रिपोर्ट करेंगे। फिर नॉट रिक्वायर्ड है, जिससे अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप उसके बाद आता है रिक्वायर्ड, अगर आपको ये सिम कार्ड चाहिए तो रिक्वायर्ड आप कर सकते हैं। तो हर एक नंबर के आगे आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो जैसे कि मान लीजिए ये हमारा सिम कार्ड नहीं है, ये किसी ने निकाल लिया है हमारे आईडी प्रूफ से, ठीक है, फिर भी यहाँ पर ये शो हो रहा है, तो इसे दोस्तों आप बंद करवा सकते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। तो उसके लिए आपको इस नंबर को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर नॉट माई नंबर, इसे आपको जो है क्लिक करना है कि ये मेरा नंबर नहीं है। उसके बाद आपको रिपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप रिपोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे Are you sure लिखा हुआ आएगा, तो इसे आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे सबमिट रिक्वेस्ट डिटेल, आपको यहाँ पर डिटेल देखने को मिलेगा जिसमें आपको एक रिक्वेस्ट आईडी मिलता है। इसे आपको संभाल कर रखना है, इसी से दोस्तों स्टेटस ट्रैक होता है, ठीक है। आप यहाँ पर रिक्वेस्ट करने के बाद बस आपको वेट करना है, हफ्ता दस दिन बाद आपका ये जो नंबर यहाँ पर शो हो रहा था वो बंद हो जाएगा, वो यहाँ पर शो नहीं होगा, मतलब ठीक है, यानी कि उसे आपके आईडी प्रूफ से हटा दिया जाएगा। अब स्टेटस ट्रैक करने के लिए यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट नंबर टाइप करना है, जो रिक्वेस्ट नंबर आपको मिला है, ठीक है। टाइप करने के बाद आपको इसके आगे एक ट्रैक का ऑप्शन दिया है, इसी पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आपको पूरा जो है ट्रैकिंग स्टेटस देखने को मिल जाता है, जहाँ पर दोस्तों आपका रिक्वेस्ट नंबर और जो मोबाइल नंबर आपने रिपोर्ट किया और मोबाइल नंबर और आपने क्या रिपोर्ट किया है, not my number की आपका नंबर नहीं है, डेट एंड टाइमिंग यहाँ पर शो होगा और स्टेटस अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं पेंडिंग है, क्योंकि अभी अभी हमने ये किया है, ठीक है, पेंडिंग है। अभी कुछ टाइम वेट करेंगे, हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सक्सेस लिखा हुआ आएगा, तो ये नंबर दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ से हटा दिया जाएगा, आपके आईडी कार्ड में यहाँ पर शो नहीं होगा, समझ लो। यानी कि किसी ने अगर निकाल लिया है नंबर तो उसे बंद कर दिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से। तो इसी प्रकार से दोस्तों आपको जल्दी से चेक करना है कि आपके Aadhar Card se kitne SIM card चल रहे हैं, क्योंकि अगर कोई गलत सिम कार्ड चल रहा होगा और कुछ हो, मतलब कि वो बंदा फ्रॉड वगैरह करेगा तो आप फंसोगे। तो उससे अच्छा है आपको चेक करके तुरंत गवर्नमेंट को बता देना है ये आपका नंबर है या फिर नहीं है। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।